सात अक्टूबर दो हज़ार तेईस को hamas ने जब Israel पर हमला किया था तो उसके बाद कई खुफिया रिपोर्ट्स में ये खुलासा हुआ था कि इस पूरे हमले के पीछे Iran का हाथ है और Israel ने भी कहा था कि वो उस सांप का फन कुचल देंगे जिसने Israel पर इतना बड़ा हमला करवाया है. हालांकि इस हमले से पहले Middle East में एक बहुत बड़ी ऐतिहासिक घटना होने जा रही थी जो Iran के लिए किसी भी सूरत में अच्छी नहीं थी. वो थी कि अमेरिका की मध्यस्थता में Israel और सऊदी अरब के बीच रिश्ते सामान्य होने जा रहे थे. लेकिन इससे पहले कि ये दोस्ती परवान चढ़ती उसको hamas की नज़र लग गई और सऊदी ने दो टूक कह दिया कि वो मौजूदा हालातों में Israel के साथ दोस्ती का हाथ नहीं मिला सकता. लेकिन तब Netanyahu ने कहा था कि वो आने वाले वक्त में Middle East का नक्शा बदल देंगे. और अब इसी कड़ी में Netanyahu ने संयुक्त राष्ट्र महासभा में Israel का एक नया नक्शा दिखाया है. इस नक्शे में वेस्ट बैंक को Israel का हिस्सा बताया गया है.
The Indian Ocean and the Mediterranean Sea,
नक्शे में वेस्ट bank को अलग से इंगित किया गया है.
forming a land of exclusion.
इस दौरान Netanyahu ने एक नक्शा और पकड़ा था जिसमें कुछ अरब देशों और भारत को चिन्हित किया है. Netanyahu ने इन देशों को Israel के संभावित दोस्त बताया, जबकि Iran और उसके सहयोगियों को एक श्राप बताया.
On the one hand, a bright, blessed future of hope. On the other hand, a dark future of despair.
Netanyahu ने संयुक्त राष्ट्र में कहा कि मेरा तेहरान के लिए एक संदेश है, यदि तुम हम पर हमला करोगे तो हम तुम पर हमला करेंगे. Iran में ऐसी कोई जगह नहीं है जहां Israel के लंबी दूरी के हथियार नहीं पहुंच सकते और हकीकत में पूरा Middle East.
أكبر ولله الحمد.
आपको बता दें कि Netanyahu ने इस दौरान gaza को लेकर दो टूक कह दिया कि जब तक hamas अपने हथियार नहीं डालता और बंधकों को रिहा नहीं करता तब तक gaza में युद्ध चलता रहेगा.
It's a map of a curse. It's a map
युद्ध के बाद अगर hamas gaza से निकल जाए, अगर hamas gaza में रहता है तो इसे स्वीकार नहीं किया जाएगा. Netanyahu का कहना है कि वो फिलिस्तीनी एनक्लेव में एक शांतिप्रिय नागरिक सरकार का समर्थन करते हैं. gaza को लेकर Netanyahu का कहना है, हम gaza में एक स्थानीय नागरिक प्रशासन का समर्थन करने के लिए स्थानीय और अन्य सहयोगियों के साथ काम करने के लिए तैयार हैं. Netanyahu का कहना है कि युद्ध के बाद gaza में hamas को किसी भी सूरत में बर्दाश्त नहीं किया जा सकता. और तो और Netanyahu ने lebanon को लेकर भी दो टूक कह दिया है. मैं यहाँ पर यह कहने आया हूँ कि बहुत हुआ, हम तब तक आराम से नहीं बैठेंगे जब तक कि हमारे नागरिक अपने घरों को वापस न लौट जाएं। जब तक hezbollah युद्ध का रास्ता चुनता है, Israel के पास कोई विकल्प नहीं है और Israel को इस खतरे का दूर करने और हमारे नागरिकों को सुरक्षित रूप से उनके घरों को वापस भेजने का पूरा अधिकार है।
in Yemen.
आपको बता दें कि Netanyahu ने यू एन के मंच पर ताल ठोक कर कह दिया है कि हम hezbollah पर तब तक हमला करते रहेंगे जब तक कि हमारा उद्देश्य पूरे नहीं हो जाते। इस सब के बीच बड़ी बात यह है कि Israel ने अब hezbollah के चीफ hassan nasrallah को एक एयर स्ट्राइक में मार गिराया है, जिससे पूरा lebanon हिल गया है। hezbollah को सूझ नहीं रहा कि वो Israel से कैसे बदला ले।